हेलो आवरिवड़ी एचाससी पुलीस भरती सम्मंदित जो पुरानी भरती थी उससे सम्मंदित आप सभी के लिए गुड नूज है यदि आप जाना चाहते हैं और आप इस भरती से जुड़े हुए हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका सती राजे स्वागत करता हूँ इस वीडियो में और आपके अपने यूटूब चैनल नौलेज टिवी देशिता उपर कैसे हैं आप सभी दोस्तों इस चैनल पर हर रोज आपके लिए एक या दो वीडियो जो भी आजोब से जुड़ी जानकारी पर मिले के आता रहता हूँ जो आपके लिए कहीं न कहीं helpful जरूरती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि कोई भी important वीडियो या important information आपके मिश ना हो तो दोस्तो बात कर लेते हैं चैनल सी पुलिस भरती के बारे में तो ये पुरानी भरती से सम्मदित एक गुड़ने उज़ए कि इसारा है आपके लिए वो आपको मैं दिखाना चाहूँगा तो दोस्तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं सिपाहियों के सेस 221 पदों को भरने के लिए नई मैरिट लिस्ट बनाएं हंजी 221 बच्चों के लिए ये बहुत अच्छी ख़बर हो सकती है यदि इस पर कारवाई होती है और पोजिटिव इसारा मिलता है यहाँ पे आपे देखेंगे पंजाब एम हरियाना हाई कोर्ट ने एक याचिका का निप्टारा करते हुए हरियाना करमचारी चाइन आयोग को आदेश दिया है कोर्ट ने एचससी को आदेश दे दिया है कि हरियाना पुलीस के 5000 जुवानों की भरती मामले में रिक्त बचे 221 पदों को शामन्य स्रेणी में रखकर प्रिणाम समसोजित करने के खिलाब याचिकी मांग पर 15 दिन के भीतर निरने ले दोस्तों मामला क्या है मापको बताता हूँ हरियाना पुलीस के पुरानी वरती थी जिसमें लगबग 500 के असपास SBC के कैंड़ेट थे SBC की वकैंसी थी पोस्ट थी उसके बाद में SBC को कैंसल कर दिया गया रद कर दिया गया सरकार के दुबारा और फिर इन वकैंसियों को SBC जो पोस्ट थी इन पदों को जनरल में मिला के रिजल्ट गोशित कर दिया ठीक है उसके बाद में सभी कटागरी में कुछ ना कुछ हल चल होई कटोफ की जिसके वज़से कुछ वकैंसी और खाली हो गई जो की 221 वकैंसी है अब CSSC चाहती है और यांद सरकार चाहती है इनको की जनरल काटेग्री में ही वरा जाए लेकिन ये जिसने कोोर्ट केस किया है इसने काहा है कि ये सभी काटेग्री वाइज कटोफ बनाई जाए category wise ही इन वकईट 211 पदों को बढा जाई जिस category में पद खाली है उसी vacancy की इनको नोकरी दी जाई या बढ़ते की जाई general में इनको add ना किया जाई यदि general में add करना है तो general में add करें पूरा का पूरा result दूबारा से गोशित किया जाई 5000 पद होगा क्योंकि जो SBC का result निकाड़ा गया उससे effect पड़ा है पूरी list पर और जिसके विज़े से दोस्तो 21 पद खाली हुए हैं वो अलग-अलग category हो के हैं और सरकार इन्हें केवल जन्रल में बढ़ना चाहती याचिका ने केस दायर कर दिया है कि इसे सभी category रिवाईज ही बरा जाए दोस्तो ये ऐसा हो जाता है तो आपके लिए अच्छे गबर है दूसरा दोस्तो 21 वकेंशी खाली तो है ही है ये तो कंफरम है और सरकार इनको भरेगी उसी भरती के लोगों से तो 21 लोगों को नोकरी तो मिले ही मिलेगी ये तो शौर्टी है वो हो सकता है जनरल के हो हो सकता है सभी category रिवाईज हो ठीक है दोस्तो तो ये गूड नियूस थी जो आपके साथ सेर करने थी अभी आप इसको कैसे देख रहे हैं वो आप कमेंट करके जुरूर बताएगा और आज की वीडियो में यहां तक देखिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आप सभी का दिन सुब रहे हैं दोस्तों इदिया आप किसी और एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं जो आपके एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं तो KTDT Online Education आप पर आपके लिए बहुत सारा study material भी है और इसके लाओ दोस्तों यहां पर आपके लिए पेडि सेक्शन भी है ठीक है पेडि सेक्शन में आपके लिए अनेक परकार का study material उपलब्द है एडवान्स मैत का कोर्स है SSC के लिए दस जार कोश्टन है SSC के 40 मोग टेस्ट है सभी सब्जेक्ट इनकलूड है दोस्त इसके लिए अवीलेबल है SSC के लिए अवीलेबल है और यहां पर आपके लिए दोस्तों ई-book भी उपलब्द है SSC के 115 पेपर SSC के 100 पेपर और यहां पर नीशा मैडम के हिंदी के नोट्स भी उपलब्द है e-book के रूप में तो आप इने ले सकते हैं और अपने त्यारी मे थोड़ा फाइदा यहां से उठा सकते हैं चैक आउट कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है आज लेते हैं तो ओफर चल रहा है धन्यवाद